आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी MATHS, Chemistry, Physics और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
हेलो फ्रेंड्स, हमारा जो क्वेश्चन है उसमें बोला गया है कि if f R to R defined कैसे ई के पावर में x, f x is equal to e के पावर में x and g x is equal to x square और ये are to are है, ठीक है। और हमें जी of f R to R define किया जा रहा है कैसे, इसी से जी ऑफ एफ हम निकाल देंगे, जी ऑफ एफ एक्स, ठीक है। For x belong to real number then ये अपने पास ऑप्शंस है, इनमें से क्या सही है वो हमको बताना है, ठीक है। तो देखो हमारे यहाँ पर बात की गई है बाइजेक्टिव इंजेक्टिव की, ठीक है। तो बाइजेक्टिव का मतलब क्या होता है, चलो मैं लिख लेता हूँ बाइजेक्टिव, ठीक है। तो बाइजेक्टिव का मतलब होता है कि वन वन भी हो, वन वन भी हो एंड साथ ही साथ ऑन टू भी हो, ठीक है। और इंजेक्टिव का मतलब क्या होता है, इंजेक्टिव, इंजेक्टिव का मतलब सिर्फ वन वन होना चाहिए, ठीक है। चलो अब यहाँ पर देखो इंजेक्टिव बाइजेक्टिव की बात किया, यहाँ पर लास्ट में सर्जेक्टिव बोला गया है, चलो तो सर्जेक्टिव भी बता देते हैं। तो देखो सर्जेक्टिव का मतलब होता है कि ऑन टू होना चाहिए अपना फंक्शन, ठीक है। चलो तो देखो अपना एफ एक्स कितना है, यहाँ पर देखो जी ऑफ एफ एक्स की बात की गई है एंड जी की बात की गई है, ठीक है। तो हम सबसे पहले जी का ग्राफ बना लेते हैं। तो जी अपना है क्या, जी ऑफ एक्स है अपना एक्स स्क्वायर के इक्वल, ठीक है। तो एक्स स्क्वायर का ग्राफ कैसा होता है, देखो ये अपना कोऑर्डिनेट एक्सिस है, ठीक है। तो एक्स स्क्वायर का ग्राफ इस तरह से होता है, ठीक है। तो ये अपना एक्स स्क्वायर का ग्राफ हो गया। तो यहाँ पर बात क्या किया गया है कि g is not injective, injective का मतलब वन वन, तो जी वन वन नहीं है, सही भी बात है। देखो जी वन वन थोड़ी है, वन वन का मतलब कि एक एक्स पर सिर्फ एक ही वाई की वैल्यू आनी चाहिए, ठीक है। लेकिन यहाँ पर देखो अगर मैं इसकी बात करूं तो इस वाई की बात करूं, ठीक है, तो इस पर दो एक्स की वैल्यूज आ रही हैं, मतलब दो एक्स पर अपना सेम वाई आ रहा है, मतलब ये वन वन तो नहीं है, ठीक है। तो जी वन वन नहीं है, ये बात तो सही है, पर जी को बोला गया है कि बाइजेक्टिव है, ठीक है। यहाँ पर जी ऑफ एफ एक्स, तो जी ऑफ एफ एक्स होगा क्या, देखो एफ ऑफ एक्स जो है वो मेरा है ई के पावर में x and g of x जो है ये है मेरा एक्स स्क्वायर, ठीक है। तो अगर मैं g of f of x निकालता हूँ तो देखो एक्स की जगह एफ एक्स लिख देंगे तो ये हो जाएगा एफ एक्स का स्क्वायर हो जाएगा, और एफ एक्स है कितना, ई के पावर में एक्स है, मतलब इसका स्क्वायर, इसका मतलब ई के पावर में क्या हो जाएगा, टू एक्स हो जाएगा, ठीक है। तो इसका मतलब कि g of f of x.
ये आ गया है ई के पावर में टू एक्स के इक्वल, ठीक है। चलो तो देखो ई के पावर में टू एक्स को बोला गया है यहाँ पर कि बाइजेक्टिव है। बाइजेक्टिव का मतलब कि one one and onto दोनों है, ठीक है। तो देखो ई के पावर में टू एक्स हो चाहे एक्स हो, ठीक है, ई के पावर में ए एक्स टाइप का अगर होता है, ठीक है, तो इसका जो ग्राफ होता है कुछ इस तरह से होता है। ये अपना कोऑर्डिनेट एक्सिस है अगर, ठीक है, तो इसका ग्राफ इस तरह से होता है। ये है अपना ई के पावर में टू एक्स का ग्राफ, ई के पावर में टू एक्स का ग्राफ। तो यहाँ पर देखो हमारा जी ऑफ एफ एक्स जो डिफाइंड है वो are to are है, ठीक है। तो ये जो होता है ये अपना डोमेन होता है और ये जो होता है अपना क्या हो जाता है, को डोमेन होता है, ठीक है। तो देखो बाइजेक्टिव होने के लिए one one and onto दोनों होना चाहिए। ऑन टू होना मतलब कि ऑन टू का कंडीशन ये होता है कि उसका को डोमेन जो होना चाहिए, को डोमेन वो इक्वल होना चाहिए हमारा रेंज के, ठीक है। तो उसको हम बोलते हैं biject sorry onto function, ठीक है। तो देखो इसका रेंज क्या है, इसका ई के पावर में टू एक्स का रेंज, ये देखो जीरो से लेकर इन्फिनिटी तक, मतलब सारे के सारे पॉजिटिव नंबर आ रहे हैं, लेकिन नेगेटिव नंबर नहीं आ रहा ना, सारे रियल नंबर तो नहीं आ रहे हैं। लेकिन जी ऑफ एक्स का, g of f of x, g of f of x का जो कोडोमेन है वो क्या है, ऑल रियल नंबर है। तो यहाँ पर, यहाँ पर सिर्फ इसका जो रेंज है सिर्फ पॉजिटिव नंबर आ रहा है, तो कोडोमेन रेंज के इक्वल है क्या, नहीं है। इसका मतलब ये वन टू ऑन टू नहीं है, g of f x onto नहीं है, ठीक है। तो बाइजेक्टिव भी नहीं होगा क्योंकि one one and onto दोनों होना चाहिए, मतलब ये वाला ऑप्शन सही गलत हो गया, ठीक है। तो देखो अब आगे बोला है g is injective, g is one one function, injective मतलब वन वन फंक्शन, ठीक है। तो वन वन फंक्शन तो है नहीं, पहले ही हम बता चुके हैं, ठीक है। तो ये वाला भी गलत हो गया। G is not bijective, not bijective g, तो बाइजेक्टिव का मतलब होता है one one and not two, तो जी अपना क्या है, जी अपना ये है एक्स स्क्वायर है, ठीक है। तो ये वन वन भी नहीं है और ऑन टू भी नहीं है क्योंकि इसका जो रेंज होगा सारा पॉजिटिव नंबर आएगा, ठीक है, नेगेटिव नंबर आ ही नहीं रहा है। लेकिन जी अपना डिफाइंड है are to are, मतलब कोडोमेन इसका ऑल रियल नंबर है, लेकिन इसका रेंज सिर्फ पॉजिटिव नंबर है, तो codomain is not equal to range. तो जी अपना नॉट बाइजेक्टिव सही है। G of f is injective, g of f मतलब ई के पावर में टू एक्स, इंजेक्टिव का मतलब वन वन, तो देखो ये वन वन तो है भी, देखो एक एक्स पर सिर्फ एक वाई की वैल्यू आएगी, ठीक है। तो इसका मतलब कि हमारा ये दोनों के दोनों सही हो गया, इसका मतलब ऑप्शन नंबर थर्ड क्या है, सही है, ठीक है। अब आगे बोला गया है g of f f is surjective, g is surjective, surjective का मतलब होता है ऑन टू, तो देखो ऑन टू तो नहीं है, दोनों के दोनों नहीं है ऑन टू, तो ये भी गलत, तो ऑप्शन नंबर थर्ड ही हमारा सही होगा, ठीक है। तो होप आपको समझ में आएगा। Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।